नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती 2023 से संबंधित आपके द्वारा पूछे गए प्रश्नों के जवाब आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं कमेंट करके। देखिए, इसमें से इस प्रकार से है, अगर नियुक्ति पत्र मिलने के बाद क्या करना है, सहायक शिक्षक के लिए कैसे और कितना स्कूल चुनना है, शिक्षक का सेकंड लिस्ट कब आएगा, जिनको आज नियुक्ति पत्र के लिए रायपुर नहीं बुलाया गया है उन्हें नियुक्ति पत्र कैसे मिलेगा, सहायक शिक्षक का सेकंड लिस्ट कब आएगा। इस प्रकार से कई प्रश्न पूछे गए हैं कई सारे साथियों के द्वारा। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं एक एक करके सभी प्रश्नों के जवाब आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो देखिए, पहला है कि सहायक शिक्षक के लिए कैसे और कितना स्कूल चुनना है। तो देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है, एजुकेशन पोर्टल कर साइट पर जाना है और अपना जो व्यापम प्रोफाइल आईडी डाल करके ओपन करना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज उसमें स्कूल का लिस्ट दिखेगा, उस स्कूल को सेलेक्ट करना है। अब आपको उसमें थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा कि कौन सा एरिया अच्छा है, कौन सा मतलब आ, आ, जो सिटी से नज़दीक है। तो इस प्रकार से इसका आ, मैं पीडीएफ भी बनाया हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से आ, मतलब मेरे टेलीग्राम चैनल ग्रुप से मिल जाएगा। देखिए, इसके लिए आपको करना है कि अगर आपके कांटेक्ट में कोई, आप जिस डिस्ट्रिक्ट में सेलेक्ट कर रहे हैं उस कान अगर वहाँ कोई कैंडिडेट आपके कांटेक्ट में है तो आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। अभी लेक्चरर का ज्वाइनिंग हुआ है, उनसे मदद ले सकते हैं। आपके फ्रेंड होंगे तो आपके रिश्तेदार वगैरह जो भी है उनसे आप मदद ले करके स्कूल का पता लगा सकते हैं। या आज आप गूगल मैप की सहायता से भी डिस्टेंस से डिस्टेंस सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद और आ, कई सारे पीडीएफ वायरल हो रहा है जिसमें एजुकेशन और ट्राइबल भी दिया हुआ है। तो एजुकेशन और ट्राइबल भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हड़बड़ी नहीं करना है, आपको कितने स्कूल सेलेक्ट करना है, लगभग 400-500 स्कूल आप सेलेक्ट करेंगे, उसमें से ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार, ठीक है, उससे ज़्यादा आपको सेलेक्ट करना नहीं पड़ेगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा है। नहीं तो आप 400-500 स्कूल सेलेक्ट करेंगे अपने एरिया अनुसार, अपने जिस एरिया में रहते हैं उससे डिस्टेंस के अनुसार और सिटी से डिस्टेंस के अनुसार, इस प्रकार से आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं आपको स्कूल मिल जाएगा। और आपको स्कूल अगर आप जो सेलेक्ट किया उसमें से नहीं मिलेगा तो आपको विभाग अपने मन से एक स्कूल प्रोवाइड करा देगा। ऐसा इसमें आपको स्कूल सेलेक्ट नहीं करोगे तो आपको स्कूल नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। विभाग आपको एक स्कूल प्रोवाइड करा ही देगा अगर आप जितना स्कूल सेलेक्ट किए हैं उनमें से नहीं आता है तब की बात है, ठीक है। उसके देखिए कि जिनको आज नियुक्ति पत्र के लिए रायपुर नहीं बुलाया गया है उनको क्या करना है, ठीक है। तो देखिए, व्याख्याता पदों के लिए भी अभ्यर्थियों को आ, सभी अभ्यर्थियों को नहीं बुलाया गया था और उनको बोला गया था कि आपका जो लेटर है पोस्ट के द्वारा पहुंच जाएगा या फिर आपको जो है दोस्तों डायरेक्ट व्हाट्सएप भी किया जा सकता है, ठीक है। व्हाट्सएप नहीं करेंगे तो आपका लेटर आज ही के डेट, जैसे कि दो तारीख को अभी जिनका आज रायपुर में नियुक्ति पत्र मिलेगा उसी के डेट में आपका भी ज्वाइनिंग लेटर रहेगा और आपको जो है पोस्ट के द्वारा भेज दिया जाएगा या आपको व्हाट्सएप ग्रुप व्हाट्सएप के माध्यम से भी भेजा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद देखिए कि नियुक्ति पत्र मिलने के बाद क्या करना है। तो अगर आपको ज्वाइनिंग लेटर आज मिल जा रहा है शिक्षक लोग को, तो उसको अब क्या करना है, पहले आपको वहाँ देखिए दो प्रकार की हो सकता है। आपको अपने गृह जिला से सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाने के लिए बोला जा सकता है या फिर जिस ज़िला में आपका ज्वाइनिंग हो रहा है उसी ज़िला का, मतलब अलग-अलग जगह अलग-अलग चलता है, लेकिन आप जहाँ से बनवाए रहोगे वो वैलिड किया जाएगा, ऐसा नहीं है। तो ज़्यादातर अपने गृह जिला से भी बोलते हैं और ज़्यादातर जहाँ निवास कर रहे हो, ठीक है। तो इसमें आप ये कर सकते हैं कि आप वहाँ जा जा कर के ज्वाइनिंग पहले कर लीजिए, उसके बाद समय दिया जाएगा आपको मेडिकल जमा करने के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको फिर बताए गए स्थान पर क्या करना है, ज्वाइन करना है। तो जैसे कि आज शिक्षकों का है तो शिक्षकों को जो है बीओ में जा कर के ज्वाइनिंग लेना होगा। नेक्स्ट देखिए कि Shikshak ka second list kab aayega। तो दोस्तों अभी देखिए सहायक शिक्षक की कॉउंसलिंग प्रक्रिया चल रही है, क्योंकि सात तारीख तक तो सहायक शिक्षक का कॉउंसलिंग प्रक्रिया चलेगा, उसके बाद ही Shikshak ka second list आ सकता है। अभी व्याख्याताओं का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी बचा हुआ है, तो मान के चलिए सात तारीख तक, तो दस तारीख के बाद ही जो है Shikshak ka second counselling प्रारंभ हो सकता है। उसके बाद जो Sahayk shikshak ka second list kab aayega, तो दो, दोस्तों पहले Shikshak ka second counselling हो सकता है, उसके बाद ही सहायक शिक्षक का सेकंड काउंसलिंग, तो मान के चलिए बीस तारीख तक, ठीक है। मीन्स इस महीने में जो है सेकंड लिस्ट, जो सेकंड काउंसलिंग की प्रक्रिया प्रारंभ हो सकती है। आपको थोड़ा वेट करना होगा क्योंकि जो प्रक्रिया है वो धीरे-धीरे चलता है, क्योंकि ज़्यादा हड़बड़ी में गड़बड़ी होता है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो विभाग अब इसमें थोड़ा ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करेगा, मान के चलिए इस महीने तक, ठीक है, सेकंड काउंसलिंग प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगा। आपको थोड़ा इंतज़ार करना होगा।